Dear friends, good afternoon, good morning and good evening dear friends. मैं आपको आज अपने इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कंप्यूटर को किस तरह से उसे असेंबल कर सकते हैं। How to assemble any computer and computer hardware repairing course के अंतर्गत मैं ये सारी जानकारी आपको प्रदान कर रहा हूँ कि आप किस तरह से कंप्यूटर को असेंबल कर सकते हैं। सबसे पहले डियर फ्रेंड्स, कंप्यूटर असेंबल करने की विधि इस प्रकार से है। फर्स्ट पॉइंट इसके लिए है, इसके लिए सबसे पहले कैबिनेट को खोलकर उसमें S M P S switch mode power supply unit को चित्र अनुसार कस दें। इस चित्र और इमेज के सहारे मैं आपको पूरा प्रोसेस बता रहा हूँ डियर फ्रेंड्स। ये देखिए, ये power supply unit S M P S कसने का खांचा है सबसे पहले इमेज में। दूसरी इमेज में दिखाया गया किस तरह से आपको कसना है, स्क्रू के माध्यम से उसे इस तरह से कसना है। अब सेकंड स्टेप में आप कैबिनेट में मदरबोर्ड को कसने के लिए मदरबोर्ड को सेट करने आवश्यकता अनुसार स्पेसर कस दें। स्पेसर स्पेसर मीन्स उसके लिए जगह बना दें डियर फ्रेंड्स। कैबिनेट में मदरबोर्ड को कसने के लिए, मदरबोर्ड को सेट करने के लिए आवश्यकता अनुसार जगह बना दें और उसे स्क्रू से प्रॉपर कर लें। थर्ड स्टेप में तथा थर्ड स्टेप में कैबिनेट के बैक पैनल प्लेट को कस दे देंगे। यदि इस यदि पहले से कैबिनेट में यह लगी हो तो कैबिनेट में अगर लगी हो तो उसे निकाल देंगे एवं जो मदरबोर्ड के साथ आई है उसे लगा देंगे। ध्यान रहे डियर फ्रेंड्स, जो मदरबोर्ड के साथ प्ले पैनल प्लेट आई हुई है उसे ही लगाना है। यदि आपके कैबिनेट में लगा हुआ है तो उसको निकाल के अलग कर देना है, जो मदरबोर्ड के साथ हो उस उसे लगाना है। ये देखिए इमेज में दिखाया गया है किस तरह से कंपोनेंट को कसना है, सेट करना है। ठीक है डियर फ्रेंड्स, और मदरबोर्ड का ये देखिए इस इमेज में मदरबोर्ड को दिखाया गया है किस तरह से मदरबोर्ड दिखाई देता है। ठीक है, अभी इसमें कनेक्शंस नहीं है डियर फ्रेंड्स, अभी इसमें प्रोसेसर भी नहीं लगा हुआ है। इस इमेज को देखकर सिर्फ ये बताया जा रहा है कि इस तरह का मदरबोर्ड होता है। फोर्थ स्टेप में आपको डियर फ्रेंड्स आप मदरबोर्ड का चित्र अनुसार चित्रानुसार इस चित्र के अनुसार डियर फ्रेंड्स इस इमेज के अनुसार CPU को इंस्टॉल कर दें। इंस्टॉल करने का मतलब ये है कि CPU की जगह पे, मतलब प्रोसेसर की जगह पे प्रोसेसर को सेट करके लगाना है। बहुत ही सावधानी से लगाना डियर फ्रेंड्स CPU को। CPU बोले तो मदरबोर्ड, सॉरी माइक प्रोसेसर। अब मदरबोर्ड को चित्र अनुसार इस इमेज के अनुसार सेट कर दें। नए नोट का नोट या कट देखकर, नैच या कट देखकर उसमें जो आप CPU या प्रोसेसर सेट करेंगे तो उसका कट बना रहता है, उस कट का आकार देखकर ही लगाएं कि किस तरह से सेट होगा। प्रॉपर सही तरीके से उसे सेट करें।
CPU लगाते समय हमारी बॉडी में स्टैटिक चार्ज नहीं होना चाहिए। बहुत ही आराम और स्मूथ तरीके से अपने इस प्रोसेसर को लगाएँ। डियर फ्रेंड्स, ये देखिए इसमें कट भी बने हुए होते हैं, जिसके आधार पर आप ये निर्णय ले सकते हैं कि किस तरह से आपको CPU को सेट करना है, लगाना है। ये देखिए इस इमेज में दिखाया गया है, लग गया है CPU इस इमेज में दिखाया गया है। इस तरह से लगा के इसे लॉक करना है डियर फ्रेंड्स। पाँचवा, आप CPU के ऊपर CPU fan, cooling fan को कस देंगे एवं फ़ैन के पावर कनेक्टर का कनेक्शन मदरबोर्ड पर लगे फ़ैन पावर से कर देंगे। इसमें बताया गया डियर फ्रेंड्स, ये देखिए इस इमेज में दिखाया गया ये पावर फ़ैन है जो आपके मदरबोर्ड के ऊपर, प्रोसेसर के ऊपर सेट करना है आपको इसे। इसके लिए लॉक और सारी सेटिंग उसमें दी हुई रहती है, जिसे आप कस सकते हैं आसानी से। इस तरह से ये लॉक से कस दिया जाएगा और इसकी जो कनेक्शन है वो यहाँ पे इस जगह पे होगा डियर फ्रेंड्स। ये इस इमेज में भी दिखाया गया है कि किस तरह से कनेक्शन करना है। ये केबल आई हुई है, ये देखिए यहाँ पे लगा हुआ है, यहाँ पे जो 24 पिन का कनेक्टर है उसके बाजू से। सिक्स स्टेप में उसके बाद डिम स्लॉट रैम, रैम जो है रैम को इंस्टॉल कर देंगे, रैम को प्लग इन कर देंगे, उसको उसके खांचे पे सेट कर देंगे। इस तरह से डियर फ्रेंड इमेज में दिखाया गया है। रैम के दो स्लॉट होते हैं, किसी किसी सी मदरबोर्ड में तीन भी हो सकते हैं। आप इसे देख लीजिए अपने हिसाब से, इसे स्लॉट में इंस्टॉल या सेट कर दीजिए। फिर सेवन्थ स्टेप में आप देखिए डियर फ्रेंड्स, अब कैबिनेट में मदरबोर्ड को स्क्रू के द्वारा मदरबोर्ड को, ये जो पूरा मदरबोर्ड है डियर फ्रेंड जिसमें आपने रैम लगाई है, फ़ैन लगाया, प्रोसेसर लगाया, इस मदरबोर्ड को आप स्क्रू से कस दीजिए ताकि ये हिले ना। ध्यान रहे कि मदरबोर्ड कैबिनेट से कहीं भी पतरे से टच ना हो। ध्यान रहे मदरबोर्ड कैबिनेट से कहीं भी पतरे से टच ना हो। याद रहे डियर फ्रेंड्स, मदरबोर्ड कहीं पर भी शॉर्ट नहीं होना चाहिए, टच नहीं होना चाहिए आपके कैबिनेट से, नहीं तो शॉर्टिंग उत्पन्न होगी और जिससे खतरा बढ़ सकता है आपकी डिवाइसेस को। आठवें स्टेप पे आते हैं डियर फ्रेंड्स, इस इमेज में दिखाया गया है किस तरह से कनेक्शन है, किस तरह से उसे कसना है और सेट करना है। अब हार्ड डिस्क एवं डीवीडी राइटर को कैबिनेट में कस दें। इस तरह से डीवीडी राइटर और हार्ड डिस्क को CPU के इस हिस्से में कसना है डियर फ्रेंड्स। ये स्क्रू ड्राइवर से आपको कस देना है ताकि हिले ना। और नाइन्थ स्टेप में हार्ड डिस्क का आईडी केबल, साटा केबल एवं पावर कनेक्टर लगा दें। बहुत ही सावधानी से उनका कनेक्शन कर दें डियर फ्रेंड्स। ये देखिए ये हार्ड डिस्क का कनेक्शन इस इमेज में, ये देखिए CPU में किस तरह से हार्ड डिस्क लगाना है और ये किस तरह से स्क्रू कस के और उसका कनेक्शन किस तरह से करना है। टेंथ स्टेप में डीवीडी राइटर का साटा केबल पर एवं पावर कनेक्टर लगा दें।
डीवीडी राइटर का पावर कनेक्टर लगा दें और साटा केबल भी लगा दें डियर फ्रेंड्स। इस तरह से देखिए कनेक्शन इस इमेज में दिखाया गया है, इस तरह से आपको कनेक्शन करने हैं। इलेवेंथ स्टेप में S M P S motherboard power connector लगा दें। ये देखिए S M P S connector, ये जो चौबीस पिनों का दिया हुआ है, इस पा, इसे पावर कनेक्टर भी कह सकते हैं, इसे लगा दें। इसके इस तरह से लगाना डियर फ्रेंड्स। इस देखिए लास्ट इमेज में दिखाया गया है किस तरह से आपको लगाना है, उसमें खांचे के अनुसार आप सेट करके देख सकते हैं। अब सीपीयू ट्वेल्थ स्टेप में sir CPU voltage connector 12 volt का चौकोर चार पिन वाला मदरबोर्ड पर लगा देंगे। मतलब वही आपको लगाना है, वही जो एस एम पी एस के कनेक्टर हैं 20 पिन और प्लस चार पिन जो अलग से रहती हैं उनको सेट करना है इस तरह से। हम्म। आप front panel audio connector motherboard पर लगा दें। जो फ्रंट का पैनल है डियर फ्रेंड्स, उसका ऑडियो कनेक्टर मदरबोर्ड पर लगा दें। ये देखिए ये इतना सा छोटा सा कनेक्शन होता है, इसे आपको जहाँ पे लगाना है मैं दिखा देता हूँ आपको। आप फ्रंट केबल यूएसबी कनेक्टर मदरबोर्ड पर <laughs> लगा दें। <coughs> ये देखिए यहाँ पे ऑडियो कनेक्टर लगाना है आपको मदरबोर्ड पर। उसके बाद आपको front panel USB connector motherboard पर लगा देना है। ये इस तरह से लगेगा डियर फ्रेंड्स, यूएसबी का कनेक्टर अलग ही समझ में आ जाएगा उसका खांचा। फिफ्टीन स्टेप में फ्रंट पैनल के power switch, power S W, power S W means power switch, reset switch, reset S W लिखा होता है मदरबोर्ड में डियर फ्रेंड्स इस तरह से, एवं जिसे आप पहचान लें कि कनेक्शन कहाँ पे करना है। एवं power LED, H D D LED के कनेक्टर कर देंगे। मदरबोर्ड पर फ्रंट पैनल कनेक्टर के पास power LED, H D D hard disk drive, LED और reset switch, power on off switch, speaker को कैसे लगाना है इसकी डिटेल दी हुई है डियर फ्रेंड्स इस इमेज में नीचे दिखाया गया है। ये देखिए पावर एलईडी को ये इस तरह से लगाना है आप, ठीक है, और H D D L E D को इस तरह से लगाना है, पावर स्विच को यहाँ पे लगाना है और रीसेट स्विच को इस तरह से लगाना है डियर फ्रेंड्स। ये इस तरह से कनेक्शन करने हैं। इस इमेज को आप ध्यान से देख लीजिए। आप चाहें तो यहाँ पे वीडियो को पुश करके भी अपनी सेटिंग या कनेक्शंस कर सकते हैं। और यहीं पे दूसरी इमेज में भी दिखाया गया किस तरह से अगर पोर्ट इस तरह का है आपका कनेक्शन या स्ट्रक्चर इस तरह का है तो आप किस तरह से कनेक्शन करना है। ये एच डी डी के लिए दिया है, L E D, H D D L E D के लिए दिया हुआ है लेफ्ट टॉप साइड पे, और रिसेट स्विच उसके ठीक नीचे इस तरह से उसका कनेक्शन करना है। टॉप राइट साइड पे पावर एलईडी का कनेक्शन इस तरह से होगा, उसके नीचे पावर स्विच का कनेक्शन इस तरह से होगा। इस इमेज में डियर फ्रेंड्स दिखाया गया है।
और ये देखिए डियर फ्रेंड्स, इस तरह से आपके कनेक्शंस लिखे हुए होते हैं कि आपको कौन सा कनेक्शन है, किस चीज़ में करना है। तो बहुत ही आसान तरीके से आप इसे कर सकते हैं। हार्ड डिस्क एलईडी, ये देखिए इसमें लिखा है H D D L E D connector में लिखा हुआ है। आप बाकायदा जहाँ पे आपको करना है वहाँ पे भी आपको इसके इंस्ट्रक्शन लिखे हुए दिखेंगे। आप आसानी से, सावधानी से, जल्दबाजी ना करें, आराम से इसका कनेक्शन कर लें। अब पीसी स्पीकर के कनेक्शन कर देंगे। देखिए डियर फ्रेंड्स, इस इमेज में दिखाया गया है आप किस तरह से आपको इसका कनेक्शन करना है। देखिए अब पीसी स्पीकर के कनेक्शन कर देंगे, ठीक है, इस तरह से ये इमेज में दिखाया गया है। अब कैबिनेट के कवर को कस देंगे, कैबिनेट का कवर लॉक कर देंगे डियर फ्रेंड्स। इस तरह से सारे कनेक्शन कंप्लीट होने के बाद अब देखिए इसमें दिखाया गया है यहाँ पे कंप्लीट कस दिया गया है। एटीन स्टेप में आपको अब बैक पैनल से keyboard, mouse, power cable, monitor के कनेक्शन कर देंगे, स्पीकर भी कनेक्ट कर देंगे, अपनी आवश्यकता अनुसार सारे कनेक्शन इसमें कर लेंगे। एटीन स्टेप में अंत में एक बार सभी केबल एवं सर्किट ठीक से चेक कर लेंगे, कोई केबल गलत तो नहीं लगा है या कोई कनेक्शन लूज तो नहीं है, सभी कनेक्शन प्रॉपर लग तो गए हैं ना। आप इसे एक बार अच्छे से चेक कर लें। नोट, यदि H D D L E D power L E D में से कोई ग्लो नहीं करे तो उसके कनेक्शन चेक करें या फिर प्लस व माइनस बदल कर देख लें। इस तरह से डियर फ्रेंड सारे कनेक्शन चेक करने के बाद आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं और ये सक्सेसफुली इंस्टॉल होकर स्टार्ट हो जाएगा डियर फ्रेंड्स। ये प्रॉपर तरीका है आपको, और आप इसमें बढ़िया चित्र और इमेज के माध्यम से आपको इस पूरे वीडियो में समझाया गया है। तो आप इस तरह से बड़ी आसानी से कर सकते हैं डियर फ्रेंड्स। इमेज के माध्यम से डियर फ्रेंड्स समझना बहुत आसान होता है। अगर मैं वीडियो दिखाता तो काफ़ी उसमें ब्लर हो जाता है और अच्छे से क्लियर समझ में भी नहीं आता है। तो इसके माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से आप आसानी से कंप्यूटर असेंबल कर सकते हैं। Thank you friends, all the best.